पिछले 21 दिनों से मैं एक मिशन पर था। इन 50 online course platform में से मुझे बेस्ट प्लेटफॉर्म ढूंढना है। इतने online courses बेचने वाले प्लेटफॉर्म हो गए ना कि जब भी एक अच्छा कोर्स ढूँढने की कोशिश करते हैं तो इतने सारे ऑप्शंस हो जाते हैं और वो ऑप्शंस देख के ना दिमाग खराब हो जाता है। मतलब अगर एक जेन्युइन और काफी ज्यादा यूजफुल प्लेटफॉर्म ढूंढना है ना तो वो बहुत ही टफ है यार। हाँ जी भाई साहब, तो मिशन था best online course ऑफर करने वाले प्लेटफॉर्म को ढूंढा जाए, क्योंकि अगर आप अपना सारा का सारा टाइम वो बेस्ट प्लेटफॉर्म ढूँढने में लगा दोगे तो कोर्स के कंटेंट को कब पढ़ने वाले हो, कब सीखने वाले हो और कब पैसा कमाने वाले हो। अगर आपके लिए मेरी मेहनत इतना सा भी काम आती है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और लाइक करके वीडियो को मुझे जरूर से बता देना कि आपका क्या फीलिंग है। हाँ जी भाई साहब, तो प्लान सिंपल है। इन 50 online course platform में से मुझे बेस्ट प्लेटफॉर्म ढूंढना है जो सच्ची मुच्ची में सीखने में हेल्प करेगा और सीखने के बाद में इंप्लीमेंट करके उससे और ज्यादा प्रोग्रेस करने में अपने करियर में हेल्प करेगा। इनमें से हर एक प्लेटफॉर्म को एक अग्नि परीक्षा से गुजरना पड़ेगा और इस अग्नि परीक्षा में एक, दो या तीन पैरामीटर्स नहीं है, पूरे चौदह पैरामीटर्स हैं। अब इस वीडियो को बहुत ज्यादा लंबा नहीं करूं, इस वजह से इनमें से हर एक वेबसाइट को इन चौदह पैरामीटर्स पे टेस्ट किया जाएगा और फाइनली शॉर्टलिस्ट किए जाएँगे वो पाँच से सात ऐसे ऑनलाइन platforms जो उस अग्नि परीक्षा को पार करते हैं। और ये पाँच से सात शॉर्टलिस्टेड platforms को वापस से दूसरे पड़ाव में एक और अग्नि परीक्षा से गुजरना पड़ेगा ताकि हमको बेस्ट प्लेटफॉर्म मिल पाए। अगर आप ये वीडियो स्किप कर करके देख रहे हो तो दोबारा रिवाइंड करा दूँ, ये वीडियो देखने के बाद मैं आपके लिए best online course वाला प्लेटफॉर्म ढूंढना और अगर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो वो भी कर दो।
Easy peasy pipsy.
अभी के अभी।
इस वीडियो पर काम स्टार्ट करने के पहले मैंने रियलाइज करा कि मैंने पर्सनली 20 से 30 ऐसे platforms के ऊपर रजिस्टर किया हुआ है। काफी सारे online courses अगर मैं गिनूं तो वो 400-500 के ऊपर निकल जाएँगे, उनमें एनरोल किया हुआ है। और बहुत ही दुख की बात है और मैं ये एडमिट करता हूं कि इनमें से मैक्सिमम को मैंने आज तक देखा तक नहीं है। इसका रीजन क्या हो सकता है? ये रीजन कुछ भी हो, पर मुझे ये समझ में आता है कि इसका रीजन मैं खुद तो नहीं हो सकता हूं ना हमेशा हमेशा। मतलब अगर मैं खुद को ब्लेम करूं कि भाई तू एफिशिएंट नहीं है, टाइम मैनेज नहीं कर रहा है, ये नहीं कर रहा है, वो करना है, अगर मैं ब्लेम भी करूं तो मैं अपने आप को कितना ब्लेम करूं यार। अब उन कोर्सेज की बात करूं जिनको मैंने स्टार्ट किया है, स्टार्ट करने के बाद एक कुछ ही मिनटों में या घंटों में छोड़ दिया है, उनके बारे में जरूर बात करना चाहूँगा। स्टार्टिंग स्टार्टिंग में ऑल these courses look,
So beautiful, so elegant.
पर जैसे जैसे हम आगे बढ़ते हैं we realise
ये तो टट्टी है।
जो कंटेंट बताया जा रहा है वो ऑलरेडी हमें आता है, that is too basic, that is not practical at all and a lot of other things. और ये पर्टिकुलर चीज ना मेरे साथ में एक दो बार नहीं हुई है, ये बार बार काफी सारे कोर्सेज में हुई है। I am not sure आप लोगों से कितने लोगों ने ये चीज रियलाइज करी, पर जब कोर्स को मार्केट किया जाता है तो काफी सारे कमिटमेंट्स दिए जाते हैं, मनी बैक गारंटीज दी जाती है। कोर्स प्रीव्यू बड़ा सही लगता है, कोर्स की जो आपके साथ में टेबल ऑफ कंटेंट शेयर किए जाते हैं वो काफी इंटरेस्टिंग लगता है। कोर्स को कंप्लीट करके क्या क्या फायदे आपको मिलते हैं उसके बारे में बात की जाती है, पर जब आप ये कोर्स खरीदते हैं तो ठन ठन गोपाल होता है, मतलब कि आपको कुछ नहीं मिलता है, you realise कि भाई आपका पैसा वेस्ट हो चुका है। हाँ जी, तो ये है वो 50 online course वाले platforms जो हम इस वीडियो में टेस्ट करने वाले हैं। पॉज कर लो वीडियो को, स्क्रीनशॉट ले लो अगर आपको पूरी की पूरी लिस्ट चाहिए। और पहले पड़ाव वाली अग्नि परीक्षा में जिन 14 पैरामीटर्स पे इन सभी को टेस्ट किया मैंने, वो है यूजर इंटरफेस, क्योंकि उसका यूजर फ्रेंडली होना इज बहुत जरूरी। कोर्स एक्सपर्ट्स, क्योंकि सिखाने वाले कॉपी पेस्ट कंटेंट बनाने वाले नहीं, एक्सपर्ट्स होने चाहिए। प्राइसिंग, क्योंकि पर्सनल बजट नाम की भी तो कोई चीज होती है ना। वैल्यू एडिशन, क्योंकि जब टाइम इन्वेस्ट करना ही है तो कुछ वैल्यूज तो ऐड होनी चाहिए ना लाइफ में। कस्टमर रिव्यूज, दुनिया वैसे तो जाए भाड़ में, पर इस केस में उनके रिव्यूज वो definitely matter at least a little. Content quality, क्योंकि भाई अपने को क्वालिटी मांगता है। कंटेंट एक्सेस, क्योंकि अगर लिमिटेड कर देंगे और बीच में मुझे धक्का मार के निकाल देंगे तो भाई that is not what I am paying for. Focused content list, क्योंकि क्या सिखा रहे हैं उसकी पूरी लिस्ट मेरे पास में होनी चाहिए। Partnerships with universities and institutes, क्योंकि अगर ये हो तो भाई बात ही क्या है। कम्युनिटी, क्योंकि सेल्फ क्लेम्ड बेस्ट वेबसाइट्स तो बहुत सारी है यार, पर अगर उनके यूजर्स ही कम्युनिटी में उस वेबसाइट के बारे में अच्छी अच्छी बातें नहीं करेंगे तो पॉइंट ही क्या है। असाइनमेंट्स, क्विजेस, सर्टिफिकेट्स, क्योंकि लर्निंग को ये चीजें डबल ट्रिपल मेक श्योर करते हैं यार। लर्निंग फॉर्मेट, क्योंकि कैसे सिखा रहे हैं, ट्यूटोरियल्स हैं, ये है वो है, all that matters a lot. Customer support, क्योंकि बहुत ही जरूरी है यार, अगर इश्यूज होते हैं तो कौन सॉल्व करेगा, मनी बैक चाहिए तो कौन देगा। लैंग्वेजेस, क्योंकि अगर एक कोर्स अलग अलग लैंग्वेजेस में अवेलेबल है तो भाई इससे बेटर हो ही क्या सकता है। पर्सनल एक्सपीरियंसेस, क्योंकि जब तक खुद का तड़का ना लगाओ बात ही नहीं बनती ना यार। मनी बैक गारंटी, भाई साहब बहुत ही जरूरी बात है, क्योंकि अगर कोर्स मैंने एनरोल कर लिया और घटिया निकला तो पैसे तो मुझे वापस चाहिए ना बॉस। अब इन 50 के 50 online courses platform को मैंने इन सारे के सारे 14 पैरामीटर्स में टेस्ट किया और फाइनली हमारे पास में एक शॉर्टलिस्टेड लिस्ट है। पर एक छोटा सा ट्विस्ट है, ट्विस्ट है एक छोटी सी प्रॉब्लम। इन सभी platforms को टेस्ट करते टाइम पे मैंने रियलाइज करा कि इनमें से एक भी प्लेटफॉर्म ऐसा नहीं है जो इन सारे के सारा पैरामीटर्स में पास होता है। यानी कि कोई प्लेटफॉर्म इसमें बहुत अच्छा है तो दूसरा प्लेटफॉर्म इसमें बहुत अच्छा है, पर जो भी आपके पास में शॉर्टलिस्टेड लिस्ट है ये वो platforms हैं जहां पे मैक्सिमम पैरामीटर्स में पास किया गया है। अब क्योंकि ऐसे ही online course platform का नाम ले देना और उसके बारे में कुछ ना बोलना थोड़ा सा गलत हो जाएगा, क्योंकि मैं चाहूंगा चीजें एकदम क्लियर हो। इसलिए ना एक काम करते हैं, जैसे वो अवार्ड शोज में नहीं होता है कि अलग अलग कैटेगरी में अलग अलग टाइप के हिसाब से आप अवार्ड देते हैं, तो यहां पे भी जो भी आपकी पसंद है और इन 14 पैरामीटर्स के हिसाब से मैं यहां पे एक अवार्ड शो करने वाला हूं। Most affordable online learning platform award goes to Skillshare and Masterclass, क्योंकि यहाँ पे आपको 100 से सवा सौ डॉलर में ईयरली सब्सक्रिप्शन मिल जाता है with unlimited access to all their courses. तो ये तब यूजफुल होगा जब आपका कंटिन्यूअसली सीखने का plan. Most number of courses award goes to Udemy. यार ज्यादा है तो बेहतर है, ऐसा बिल्कुल भी मत समझना, पर हाँ Udemy is only platform जहां पे 2.5 लाख से ऊपर कोर्सेज आपको मिलते हैं। अगर आपका नंबर ऑफ कोर्सेज के ऊपर फोकस है कि कौन कितना रेगुलरली बहुत सारे ढेर ढेर करके कोर्सेज बना रहा है, तो आप Udemy को देख सकते हो। मतलब कि आपको जिस भी चीज से रिलेटेड कोर्स चाहिए ना, आपको कुछ ना कुछ तो Udemy में मिल ही जाएगा, चाहे वो यूजफुल हो यूजलेस हो वो मुझे नहीं पता, पर मिल तो जाएगा। और अगर मिल जाएगा फिर बेस्ट कैसे ढूंढना है वो मैं आगे बताऊंगा इस वीडियो में, don't worry about that. Best platform for free courses award goes to Coursera and Udemy. अब वैसे तो दोनों को ही विनर मैंने अनाउंस किया हुआ है, पर Coursera में भले ही नंबर ऑफ free courses कम हो, पर वो Udemy के free courses से काफी बेहतर है। Udemy का नाम मैंने इसलिए भी इंक्लूड किया क्योंकि काफी सारे Udemy के पेड कोर्सेज होते हैं जो free हो जाते हैं for a very limited time, और उन्हीं पेड कोर्सेज के लिंक को मैं हमारे टेलीग्राम चैनल में शेयर करता रहता हूं जो बहुत ही लिमिटेड टाइम के लिए free होते हैं। तो जितने भी मेंबर्स हैं वो डेफिनेटली उसका फायदा उठा लेते हैं। अगर आप भी उसका फायदा उठाना चाहते हो तो मैं उसी टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, just in case you want to go through it you can. दोबारा क्लियर कर दूं, मेरे को Udemy से ना तो कोई एफिलिएट इनकम मिलती है ना तो कोई एक्स्ट्रा इनकम मिलती है। I do it because I find कि वो कहीं ना कहीं यूजफुल हो सकता है आपके लिए। Best platform for universities accredited courses award goes to edX and Coursera. ये वो वाले कोर्सेज हैं जो top universities like Harvard, Oxford से एक्रेडिटेड होते हैं और आपको इन कोर्सेज का सर्टिफिकेट भी मिलता है। Best course quality award goes to Skillshare, edX और Masterclass. भाई literally top of the class video production, और इनका सिर्फ वीडियो प्रोडक्शन ही बेहतर नहीं होता, इनके जो कोर्स के कंटेंट होते हैं वो भी काफी अमेजिंग होते हैं for whatever they have. Best subject specific platform award goes to, यहां पे सात प्लेटफॉर्म। पहला Edx for STEM, मतलब science, technology, engineering and maths. Udacity अगर आपको स्किल सीखनी है for the career development. Codecademy and Pluralsight for computer engineering या फिर data learning. DataCamp for data science, Mindvalley for mind, soul या फिर सेल्फ इंप्रूवमेंट रिलेटेड चीजों के लिए, and Creative Life for creative professionals. Best platform with money back guarantee award goes to Masterclass and Skillshare. मैंने हजारों पर्सनल एक्सपीरियंसेस और रिव्यूज पढ़े हैं लोगों के जहां पे क्लियरली मेंशन्ड है कि these two platforms are definitely amazing and money back guarantee, जो आपको 30 डेज मनी बैक गारंटी देते हैं बिना किसी नौटंकी के, बिना किसी फॉलो अप क्वेश्चन के, बिना किसी वेट कराने के। आपको मैक्सिमम पांच दिन के अंदर अंदर अपना पैसा वापस मिल जाता है if in case you are not satisfied with whatever they are offering. And last one, the best platform for creative courses award goes to Creative Live and Skillshare. अब ये तो हो गया अवार्ड शो का एंड, पर अभी तक भी एक सवाल रह जाता है कि भाई साहब what is the best online course platform. तो यहां definitely we have to talk about Agni Pariksha 2। मैंने बहुत कोशिश करी एक ऐसा पर्टिकुलर पैरामीटर ढूंढने की जिसके ऊपर सारे के सारे प्लेटफॉर्म को टेस्ट करूंगा और मुझे मिल जाएगी एक बेस्ट प्लेटफॉर्म। पर I hate to find myself in a situation जहां पे मुझे कोई आंसर नहीं मिलता है, क्योंकि जैसा मैंने आपको पहले बताया एक प्लेटफॉर्म सारे के सारे पैरामीटर में अमेजिंग है, ऐसा मुझे मिलना ही नहीं कहीं पे भी। पर एक चीज जरूर है हमारे पास में अग्नि परीक्षा एक के बाद में, वो ये है कि हमारे पास में एक शॉर्टलिस्टेड नंबर ऑफ platforms हैं जो काफी सारे पैरामीटर्स में काफी ज्यादा और दूसरे प्लेटफॉर्म से बहुत ही बेहतर है। इसका मतलब हम एक अगर फाइनल लिस्ट बनाए तो हमारे पास में सात या आठ ये नाम होंगे जिनमें से नॉर्मली आप कोई कोर्स ढूंढने का अटेम्प्ट कर सकते हैं। पर फिर भी डिलेमा सेम हो जाता है कि इन सात आठ प्लेटफॉर्म में से भी अब मुझे बेस्ट कोई कोर्स ढूंढना है तो अब मैं कहां पे ढूंढूं। इसीलिए मैं आपके साथ में एक चार स्टेप का प्रोसेस शेयर कर रहा हूं जिसमें अगर आपने एक प्लेटफॉर्म, एक पर्टिकुलर कोर्स को उन फोर स्टेप से प्रोसेस कर दिया तो आपको डेफिनेटली आपका जवाब मिल जाएगा कि whether that is something which is amazing और नॉट। और बहुत ही सिंपल से चार स्टेप है यार, सुनो मैं बताता हूं आपको। स्टेप वन, सीखना क्या चाहते हो उसकी एक लिस्ट बना लो। अब ये चीज जितनी स्पेसिफिक होगी उतना ही आपके लिए अच्छा रहेगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर इंस्टाग्राम एड्स के बारे में सीखना चाहते हो तो do not search for social media marketing यार, क्योंकि अगर वो करोगे तो बहुत ही ब्रॉड कोर्सेज आपको मिलेंगे, बहुत ही सारे मिलेंगे, you will not find anything specific and useful. समझ गए ना? दूसरा step, list all the platforms जो वो कोर्सेज को ऑफर करते हैं। ये काम अगर आप बहुत ही जल्दी से करना चाहते हो तो गूगल सर्च में इंस्टाग्राम एड्स online courses को सर्च कर लो, आपको सारे के सारे रिजल्ट मिल जाएंगे। स्टार्टिंग स्टार्टिंग में जो वो स्पॉन्सर एड्स आते हैं ना, उनको स्किप कर देना, क्योंकि it makes no sense to include that. अब इस पर्टिकुलर स्टेप में अगर आप एक्सेल शीट का यूज कर लोगे तो बेहतर रहेगा, जहां पे कोर्स का नाम, कोर्स का लिंक, उसका प्राइस, उसके रिव्यूज, जो भी इंफॉर्मेशन आपको मिल रही है वो सारी की सारी चीजें वहां पे इंक्लूड कर लो। अब इस प्रोसेस में पांच छह ऐसे लिंक से ज्यादा इंक्लूड मत करना, अदरवाइज बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो जाओगे। तीसरा step, know the course creator. और इस चीज का ध्यान रखना कि ये स्टेप बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि 99% ऑफ द online courses जो आपको नजर आते हैं online, that are created by people जो सिर्फ कॉपी पेस्ट कर देते हैं कंटेंट को, they are not experts in it. और क्या आप सच में ऐसे इंसान से सीखना चाहोगे जिसको खुद को उस चीज के बारे में कोई प्रैक्टिकल नॉलेज नहीं है, वो सिर्फ आपको कॉपी पेस्टेड थियोरेटिकल ज्ञान दे रहा है? अब उस कोर्स में कौन आपको सिखा रहा है उसके बारे में गूगल सर्च करो, सोशल मीडिया पे चेक करो, उसके काम को देखो, ये समझो कि वो इंसान कितना अच्छा है कितना अच्छा नहीं है। मुझे पता है कि ये कुछ एक्स्ट्रा मेहनत है, पर आपको ये चीज डेफिनेटली करनी पड़ेगी अगर आप जस्टिफाई करना चाहते हो अपने पैसे के इन्वेस्टमेंट को और कुछ एक्चुअली में सीखना चाहते हो ऑन टॉप ऑफ दैट। अब मैं एक एग्जांपल देता हूं। जब मैं इस वीडियो के ऊपर रिसर्च कर रहा था तो मैंने इंस्टाग्राम एड रिलेटेड कुछ ना कुछ सर्च करा, तो मुझे कुछ इंस्टाग्राम पे एड नजर आने लगे जहां पे कोई online course क्रिएटर है, वो अपने अमेजिंग इंस्टाग्राम ग्रोथ के कोर्सेज को बेच रहा है। बार बार मुझे ये एड नजर आ रहे हैं and I am skipping it again and again. फिर मैंने सोचा चलो ठीक है थोड़ा सा रिसर्च करते हैं इस पर्टिकुलर इंसान के ऊपर। मैंने थोड़ा रिसर्च करा, गूगल सर्च करा, सिंपल सर्च के बाद में मुझे पता लगा कि जो इंसान मुझे इंस्टाग्राम ग्रोथ के सीक्रेट्स और हैक्स बता रहा है वो खुद स्ट्रगल कर रहा है इंस्टाग्राम पे ग्रो करने के लिए। Even when he might be having hundred K के ऊपर फॉलोअर्स, उसको हार्डली 15-20 लाइक्स आ रहे हैं हर एक पोस्ट में। अब अगर ऐसा इंसान मुझे इंस्टाग्राम ग्रोथ के बारे में सिखाएगा तो डेफिनेटली कन्विंसिंग तो नहीं लगेगा ना यार। और चौथा फाइनल स्टेप वो होगा assess the price. Price definitely बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है, राइट? और मैं ये बिल्कुल नहीं बोलने वाला हूं कि भाई आप free वाले के ऊपर ही फोकस करो, क्योंकि जरूरी नहीं है free में आपको कचरा मिलेगा या नहीं मिलेगा। पर डेफिनेटली जब आपने वो टेबल बनाया हुआ है ना, तो जीरो से लेके वन थाउजेंड तक का, यानी कि जो हाईएस्ट प्राइस है उसको आप असेंडिंग ऑर्डर में लिस्ट कर लो। ऑफ कोर्स आपका जो पहला पैरामीटर्स पे चेक होना चाहिए वो free वाले कोर्स के लिए होना चाहिए, फिर सौ रुपए वाले कोर्स के लिए, फिर दो सौ रुपए वाले कोर्स के लिए, फिर वन थाउजेंड वाले कोर्स के लिए, क्योंकि अगर आपको अच्छी वैल्यू
जब वही महंगे दामों वाली क्वालिटी कम दामों में मिले तो कोई ये क्यों ले?
वो न ले।
और अगर आप ऐसा सोचते हो कि सबसे महंगा वाला कोर्स आपको सबसे ज्यादा वैल्यू देता है तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बस आपको ये सिर्फ चार स्टेप बहुत ही ईमानदारी से थोड़ा सा टाइम देते हुए करने हैं and you will definitely find the right online course for whatever you are looking for. बाकी अगर आपको फिर भी हेल्प चाहिए किसी भी चीज से रिलेटेड जो भी मैंने यहाँ पे शेयर करा, you can always comment below, या फिर आप मुझे ईमेल भी कर सकते हैं। ईमेल आईडी मेंशन है डिस्क्रिप्शन में। इस वीडियो में इतना ही। जाने के पहले लाइक जरूर कर देना और सब्सक्राइब कर लेना Paisa Waisa को। बाकी मैं मिलूंगा आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and keep hustling.